साथियों को जय भीम नमोगुद्धाय साथियों जो लोग भी हमारे चैनल से जूरे हैं जो लोग भी हमारी वीडियो देखते ह Crash वो लोग मैं जानता हूँ सभी बहुजन एकत्रित होना चाहते हैं और ये लोग तो कभी नहीं चाहेंगे कि हमारा समाज एकत्रित हो इसलिए या वीडियो बहुत जुरूरी है सभी लोगों के पास पहुचना हमारे OBCS, CST समाज के पास क्योंकि हमें ही आपस में एक जुर बना के रखना है एकत्रित होके रहना है हमारा समाज आज आपस में ही एक दूसरे से जातिवात करता है कि तुम चमार हो, तुम भंगी हो, तुम चूड़ा हो नहीं, हम OBCS, CST जितने भी लोग हैं सभी के सभी सुद्र हैं हम सब को हजारों सालों से इन लोगों ने दबाया है कुछला है, रौदा है, हमारी बेटियों के साथ अबद्दता की है हमें पीटा है तो हमारे इस वीडियो को अदेश है कि अगर हमारे वीडियो को देखते हैं और आप समझते हैं कि मैं कहना क्या चाहता हूँ, तो उसी हिसाब से मैं आपको बता देना चाहता हूँ, कि हमारे समाज में अगर सुधरना है, तो हमें आपस में एकता बनानी पड़ेगी, हमारे समाज को एक होना पड़ेगा, आपस में रोटी बेटी का सम्बंध करना कौन है हमसे छोटा बड़ा अगर आपको चितनी भी लोग हम जैसे लोगों से जुले हैं हम जैसे लोगों की वीडियो देखते हैं कि हाँ हमारे समाज को इकत्तित करने के लिए ये लोग वीडियो बना रहे हैं जो अपने इतिहास को पहचान चुके हैं अपने पुराने वजूद को चान चुके हैं कि हम पीछे के समय में हम सभी सूद्र ही थे हम सभी पर जो है बहुत बुरी तरीके से परताना की गई है तो आज हम अलग हुए हैं तो आज हमें फिर से एक होने की ज़रूरत है इसलिए ये आप सबको सोचना है कि हम में जितने भी OBCST हैं एक दूसरे से घिर्णा नहीं करनी है एक दूसरे समात को जो है हम चोड़ के चलें और सबस्पहले तो हमें आपस में ही रोटी बेटी का सम्बंध करना है हमें इंसे कोई मतलब नहीं रखना है ये तो चाहते ही ह हैं कि हम एक दूसरे से तूटे रहें फूटे रहें क्योंकि ये हमें हिंदू हिंदू कहके इकठा करेंगे और बाद में का काम हो जाने की कारण ये हमें फिर लात मार के सुद की कटिगरी में रखेल देंगे अब चाओ तुम सुद्र हो फिर उस टाइम आपको कैसा लगता होगा तो ये हमें कभी नहीं चाहेंगे हमको हिचाना है आपको हिचाना है हमारा समाज ही इकत्रित हो यही हमारे लिए बहुत है मेरी बीडियो बनाने का उद्देश ही मकसद ही यही है कि हमारा OVCST समाज जो कभी सूद्र हुआ करता था जो कभी एक हुआ करते थे आज जो जो इतने सारे अलग हो गए हैं वो सब एक दूसरे को नीचे दिखा रहे हैं और यह हमारी मानसिक्ता नहीं है यही हमारे मानसिक को जो है डुबाक रखना चाहते हैं कि तुम एक दूसरे से जाते में उपर हो हम उपर किसी से नहीं है हमारे समाज को संगठित होना है एक होना ह कुए ताकि सब से पहले हम एक होकर आपस में रोटी-बेटी का संबना ले रगेगे इनको तोड़ने में बहुत ज्यादा समय नहीं लगेगा जब तक हमें कतिरत हैं होगे हमारा समाज का समद्नहीं बनाएगा तब तक हमारे समाज को यह लोग इसी तरीके से जाति में के चक्कर में रोंदते रहेंगे ना हमारा समाज कोई आगे बढ़ पाएगा ना बढ़ने देंगे तो साथियों इस पर जरूर विचार करना अच्छी लगी हो वीडियो तो अपरे दोस्तों में भी ये बाते शेयर जरूर करना तो जय भीन दोस्तों